हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं part number three. BA first year वालों के लिए Geography का पेपर जो होना है, ऑब्जेक्टिव फर्स्ट पेपर होता है, और इस पेपर के लिए हम टोटल 500 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपको दे रहे हैं। और इसी 500 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का ये हमारा Part 3 है। अभी तक हम 2 पार्ट अपलोड कर चुके हैं। यदि आपने अभी तक पार्ट 1 और पार्ट 2 नहीं देखा है तो जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को चेक करो, वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा। दोस्तों, ये सारे के सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं जो कि रिपीट होते रहते हैं, और जो भी आपकी परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस सीरीज में मैंने सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस को लिया है। इसलिए मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, यदि आप ये 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पूरी सीरीज को कंप्लीट कर लेते हैं सारे पार्ट देख के, तो आप 70 से 75% क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर पाओगे, ये मेरी गारंटी है। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 51 है। अभी तक हमने पार्ट 1 और पार्ट 2 में क्वेश्चन नंबर 50 तक कंप्लीट कर लिया था। दोस्तों, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में अपना आंसर ज़रूर लगाएँ। और प्रत्येक वीडियो में मैं 25 क्वेश्चंस आपको करवाता हूं, तो 25 में से आपका कितना स्कोर रहा वीडियो के लास्ट में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि आपकी कितनी तैयारी हो चुकी है और कितनी प्रिपरेशन करना बाकी है। तो आइए टाइम न गंवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में हम पहले क्वेश्चन चलने वाले हैं 51 से। अभी तक हमने 50 क्वेश्चन को कंप्लीट करवा दिया है। 51 नंबर हमारा क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किसका मत है कि एक ही भूस्तंभ के ऊपरी भागों में कम घनत्व तथा निचले भाग में अधिक घनत्व होता है। बड़ा ही गजब का क्वेश्चन है स्टेटमेंट वाला कि किसका मत है कि एक ही भूस्तंभ के ऊपरी भागों में कम घनत्व तथा सबसे निचले भागों में अधिक घनत्व होता है। आपके सामने ऑप्शन है, option number A Heiskanen, option number B Pratt, option number C Airy या फिर ऑप्शन नंबर डी बोविने। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हिस्कैनन ने ये स्टेटमेंट दिया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, क्षतिपूर्ति तल के सहारे घनत्व निम्नांकित में से होता है, सर्वाधिक होता है, बराबर होता है, न्यूनतम होता है या फिर अति अल्प होता है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बराबर होता है। ठीक है, हमारा बी ऑप्शन रहेगा बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, प्राट की संकल्पना निम्न में से किसकी व्याख्या नहीं करता है। ठीक है, प्राट ने एक संकल्पना दी थी, आपको बताना है कि यहाँ पर जितने भी हमारे मुद्दे दिए हुए हैं उनमें से ऐसा कौन सा मुद्दा है कि जिसकी व्याख्या प्राट की संकल्पना नहीं करता है। देखो, देखो ऑप्शन नंबर ए दिया गया है कि प्राट के अनुसार ऊंचाई एवं घनत्व में उल्टा संबंध होता है।
ऑप्शन नंबर बी है ऊंचाई एवं घनत्व में प्रत्यक्ष संबंध होता है। ऑप्शन नंबर सी है क्षतिपूर्ति तल के ऊपर घनत्व में अंतर पाया जाता है तथा नीचे समान घनत्व होता है। ऑप्शन नंबर डी है आपका घनत्व में अंतर केवल स्थल मंडल में ही होता है। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऊंचाई एवं घनत्व में प्रत्यक्ष संबंध होता है। ये जो बात कही गई है प्राट की संकल्पना इसके व्याख्या नहीं करता है। और आपसे यही पूछा जा रहा है कि प्राट की संकल्पना किसकी व्याख्या नहीं करता है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा रहेगा राइट आंसर, इसकी व्याख्या नहीं करता है। अच्छा, जितने भी मुद्दों की ये व्याख्या करता है आपको उसको भी याद रखना है। जैसे हो गया कि हमारा ऊंचाई एवं घनत्व में उल्टा संबंध होता है, तो इनकी संकल्पना इसकी व्याख्या करता है, ठीक है, तो इसको भी आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर सी, क्षतिपूर्ति तल में ऊपर घनत्व में अंतर पाया जाता है तथा नीचे समान घनत्व होता है, इसकी भी व्याख्या करता है, तो आपने इसको भी याद रखना है। और घनत्व में अंतर केवल स्थल मंडल में भी होता है, ये प्राट की संकल्पना से संबंधित है या फिर इसकी व्याख्या करता है, तो आपने इन तीनों को याद रखना है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आई होप कि आपको ये क्वेश्चंस समझ में आ गया होगा और याद भी रहेगा। Question number 54, question number 54 कहता है कि ऊंचा स्तंभ कम घनत्व, नीचा स्तंभ अधिक घनत्व, उपरोक्त कथन किसने दिया था? तो यह स्टेटमेंट किसका है आपको वो बताना है। हिस्कैनन का है, प्राट का है, या फिर option number C Arthur Holmes का है, या फिर ऑप्शन नंबर डी एयरी का है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्राट ने कहा था कि ऊंचा स्तंभ कम घनत्व एवं नीचा स्तंभ अधिक घनत्व, यह स्टेटमेंट दिया था प्राट ने, तो आपने इसको याद रखना है। अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, समतोल तल की विचारधारा को स्पष्ट करने के लिए बोवी ने जिन वस्तुओं को लिया था उसे उन्होंने किस बर्तन में रखा था? यदि आपने बोवी के प्रयोगों को पढ़ा है तो इस क्वेश्चन का आप आंसर बिल्कुल इजीली और ज़रूर दे पाओगे। तो क्वेश्चन हमारा कहता है कि समतोल तल की विचारधारा को स्पष्ट करने के लिए बोवी ने जिन वस्तुओं को लिया था, यदि आपने इनके प्रयोग को पढ़ा है तब उन्होंने किस बर्तन में रखा था? तो ऑप्शन नंबर ए है अम्ल से भरे बर्तन में रखा था, ऑप्शन नंबर बी है पारे से भरे बर्तन में रखा था, ऑप्शन नंबर सी है जल से भरे बर्तन में रखा था, या फिर आपका लास्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बोवी ने जो भी वस्तुएं ली थी, ठीक है, समतोल तल की विचारधारा को स्पष्ट करने के लिए उन्होंने अपनी सारी वस्तुओं को रखा था पारे से भरे बर्तन में। तो बी रहेगा हमारा राइट आंसर। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आई होप कि आपको क्वेश्चन याद हो गया होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, किसने कहा था कि प्राट के विचारों में एयरी की जड़ बनावट, जिसको इंग्लिश में हम बोलते हैं रूट फॉर्मेशन, तथा तैराव सिद्धांत की झलक आती है?
फिर से समझ लीजिए क्वेश्चन को, किसने कहा था कि प्राट के विचारों में एयरी की जड़ बनावट तथा तैराव सिद्धांत की झलक आती है? Option number A Bowie, option number B Airy, option number C Holmes ने, या फिर ऑप्शन नंबर डी जोली ने। तो इसका जो राइट आंसर है option number A Bowie. Bowie ने ऐसा कहा था कि प्राट के विचारों में एयरी की जड़ बनावट एवं तैराव सिद्धांत की झलक आती है, ऐसा बोवी ने कहा था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, प्राट के अनुसार घनत्व में अंतर होता है। बड़ा ही गजब का क्वेश्चन है और काफ़ी बार ये पूछा जा चुका है। प्राट के अनुसार घनत्व में अंतर होता है, स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। देखो जो प्राट थे इन्होंने कहा कि स्थलमंडल में ही घनत्व में अंतर आता है या फिर अंतर होता है, ठीक है, स्थलमंडल में ही ये अंतर पाए जाते हैं घनत्व में। तो ऑप्शन नंबर ए रहेगा हमारा राइट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, अपरदन चक्र की संकल्पना पर सर्वप्रथम प्रकाश डालने वाला कौन था? ठीक है, अपरदन चक्र की संकल्पना पर सर्वप्रथम प्रकाश डालने वाला कौन था? डेविस, जेम्स हटन, पेंक या फिर थार्नबरी। तो इसका जो राइट आंसर है option number B James Hutton. ठीक है, अपरदन चक्र की संकल्पना पर सर्वप्रथम प्रकाश डालने वाला था James Hutton. Option number B रहेगा हमारा राइट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 59 नंबर क्वेश्चन, क्षतिपूर्ति संकल्पना से कौन संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है प्राट, ऑप्शन नंबर बी है जाली, ऑप्शन नंबर सी है डेविस या फिर जेम्स हटन। तो क्षतिपूर्ति संकल्पना से जो संबंधित है वो है ऑप्शन नंबर ए प्राट। तो आपको प्राट को याद रखना है कि प्राट जो थे ये क्षतिपूर्ति संकल्पना से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर ए रहेगा हमारा राइट आंसर। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहे हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। यदि आपको लगता है कि इस वीडियो से मेरी थोड़ी भी हेल्प हो रही है और आपके लिए मैं मेहनत कर रहा हूं तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और यदि आप चाहते हैं कि इसका जब भी नेक्स्ट पार्ट अपलोड हो उसका मैसेज आपको मिल जाए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जो आता है उसको ज़रूर प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको जो नेक्स्ट पार्ट अपलोड होगा उसका मैसेज या फिर उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने। हमारा क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी, धरातल संरचना की क्रिया। ठीक है, धरातल संरचना क्रिया एवं समय की क्रिया है। ठीक है, देखो जो धरातल संरचना है क्रिया एवं समय की क्रिया है, किसने कहा था? ऑप्शन नंबर ए है जी के गिलबर्ट ने, ऑप्शन नंबर बी है डेविस ने, या फिर ऑप्शन नंबर सी अरस्तु ने, या फिर option number D C D Dutton ने।
तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पिछली ही बार पूछा गया था आपकी परीक्षा में, तो आपको इसको याद रखना है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी डेविस ने, ठीक है। डेविस ने कहा था कि धरातल की संरचना जो है क्रिया एवं समय की क्रिया है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, संतुलन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम निम्न में से किसने किया? ऑप्शन नंबर ए है डटन महोदय ने, ऑप्शन नंबर बी है आर्थर होम्स ने, ऑप्शन नंबर सी है एयरी ने, या फिर आपका लास्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी जोली ने। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए डटन महोदय ने कहा था संतुलन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग प्रयोग किया था डटन महोदय ने। ऑप्शन नंबर ए रहेगा हमारा राइट आंसर। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62, किसने पहली बार प्रस्तावित किया कि पर्वतों की जड़ें गहरी होती हैं? बड़ा ही गजब का क्वेश्चन है, आपको बताना है किसने पहली बार प्रस्तावित किया कि पर्वतों की जड़ें गहरी होती हैं। एयरी ने किया था ऑप्शन नंबर ए, बी है ऑप्शन आपका प्राट ने, या फिर ऑप्शन नंबर सी हाईफोर्ड ने, या फिर आपका ऑप्शन नंबर डी है लास्ट ऑप्शन होम्स ने। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एयरी ने कहा था सर्वप्रथम पहली बार प्रस्तावित किया था कि जो पर्वतीय की जड़ी होती हैं, जड़ें होती हैं, ये गहरी होती हैं। ऑप्शन नंबर ए है राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर हमारा 63 है, निम्नांकित में से किस विद्वान के संतुलन पर विचार एयरी से मेल खाते हैं? ठीक है, आपको बताना है कि किस विद्वान के संतुलन पर विचार जो थे वो विचार एयरी से मेल खाते हैं या फिर एयरी के विचारों से मिलते जुलते हैं। ऑप्शन नंबर ए है बोवी, ऑप्शन नंबर बी है हेफोर्ड, ऑप्शन नंबर सी है होम्स, या फिर ऑप्शन नंबर डी है जोली। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी होम्स के जो विचार हैं वो एयरी के विचारों से मेल खाते हैं या फिर मैच होते हैं। Option number C is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, भू संतुलन की समस्या का सर्वप्रथम लेखा जोखा निम्नांकित में से किसने प्रस्तुत किया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपको बताना है कि भू संतुलन की समस्या का सर्वप्रथम लेखा जोखा निम्नांकित में से किसने प्रस्तुत किया था? प्राट ने, बोवी ने, होम्स ने या फिर एयरी ने। तो ये प्रस्तुत किया था भैया ऑप्शन नंबर ए प्राट ने। ठीक है, आपको याद रखना है कि भू संतुलन की समस्या का सर्वप्रथम लेखा जोखा प्राट ने प्रस्तावित किया था या फिर प्रस्तुत किया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 65, uniform depth with varying density किसके द्वारा प्रतिपादित किया था? यह एक पुस्तक का नाम है कि uniform depth with varying density, ये पुस्तक का नाम है और ये किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए है होम्स ने, ऑप्शन नंबर बी है प्राट ने, ऑप्शन नंबर सी है बोवी ने, या फिर ऑप्शन नंबर डी एयरी ने। तो ऑप्शन नंबर बी रहेगा इसका राइट आंसर। इसका प्रतिपादन किया था प्राट ने, ठीक है, आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सिक्सटी सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन है, हेफोर्ड के अनुसार समतोल तल पर, ठीक है, हेफोर्ड के अनुसार समतोल तल पर धरातल से कितने किलोमीटर की गहराई तक विद्यमान है? ठीक है, हेफोर्ड के अनुसार यदि हम माने समतोल तल पर धरातल से कितने किलोमीटर की गहराई तक विद्यमान है? ऑप्शन नंबर ए है 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 300 किलोमीटर या फिर 400 किलोमीटर। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ये जो है धरातल से 100 किलोमीटर की गहराई तक विद्यमान है हेफोर्ड के अनुसार यदि हम देखते हैं तो। ऑप्शन नंबर ए हमारा है राइट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, धरातलीय सतह के नीचे जिस तल पर ऊंचे उठे भागों का तथा नीचे धंसे भागों का भार बराबर होता है क्या कहलाता है? फिर से क्वेश्चन को समझिए, धरातलीय सतह के नीचे जिस तल पर ऊंचे उठे भागों का तथा नीचे धंसे भागों का भार बराबर होता है क्या कहलाता है? भूस्तंभ, संतुलन तल, ऑप्शन नंबर सी है समस्थिति तल, ऑप्शन नंबर डी है क्षतिपूर्ति तल। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी क्षतिपूर्ति तल कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर हमारा 68, जोली के अनुसार क्षतिपूर्ति मंडल की मोटाई कितनी है? बड़ा ही गजब का क्वेश्चन है। जोली के अनुसार क्षतिपूर्ति मंडल की मोटाई कितनी है? 5 मील, 10 मील या फिर 15 मील या फिर आपका है लास्ट ऑप्शन 20 मील। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 10 मील, ठीक है। जोली के अनुसार हम देखें तो जो क्षतिपूर्ति मंडल की जो ऊंचाई है या फिर मोटाई कह लो 10 मील है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर हमारा 69, पृथ्वी की क्रस्ट अधिक घनत्व वाले आधा स्तर, ठीक है, में तैर रही है, किसने कहा था? ठीक है, पृथ्वी की जो क्रस्ट है अधिक घनत्व वाले आधा स्तर में तैर रही है, ये किसने कहा था? सर, सर जॉर्ज एयरी ने कहा था, आर्थर होम्स ने कहा था, हिस्कैनन ने कहा था, या फिर आपका लास्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी हेफोर्ड ने कहा था। तो इसका जो राइट आंसर है option number A sir George Airy ने कहा था, ठीक है। सर जॉर्ज एयरी ने कहा कि पृथ्वी की जो क्रस्ट है अधिक घनत्व वाले आधा स्तर में तैर रही है। आई होप कि आपको क्वेश्चन याद रहेगा। नेक्स्ट देखो हमारा नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर 70 में आपसे पूछा जा रहा है निम्न में से कौन सा प्लेट एशिया महाद्वीप और प्रशांत महासागरीय प्लेट के बीच स्थित है?
फिर से समझिए क्वेश्चन को, बड़ा ही गजब का क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा प्लेट एशिया महाद्वीप और प्रशांत महासागरीय प्लेट के बीच स्थित है, आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है Philippine plate, option number B है कैरोलिन प्लेट, या फिर ऑप्शन नंबर डी है अरेबियन प्लेट, या फिर ऑप्शन नंबर सी है फ्यूजी प्लेट। तो इसका जो राइट आंसर है option number A Philippine plate जो है ये एशिया महाद्वीप और प्रशांत महासागर प्लेट के बीच स्थित है, मध्य स्थित है फिलीपीन प्लेट। आपको इसको याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए रहेगा हमारा राइट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, प्लेट विवर्तनिकी निम्न में से किसके सिद्धांत का संशोधित व विकसित रूप है? जो हमारा प्लेट विवर्तनिकी है निम्नांकित में से किसके सिद्धांत का संशोधित एवं विकसित रूप है? ऑप्शन नंबर ए है तुजो विल्सन का, मार्गन का, या फिर वेगनर का, या फिर मैकेंजी का। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी वेगनर का ये सिद्धांत है या फिर इनका ये संशोधित एवं विकसित रूप है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर हमारा है 72, निम्नांकित में से कौन सा कथन प्लेट को सही रूप में परिभाषित करता है? ठीक है, निम्नांकित में से कौन सा कथन जो है ये प्लेट को जो है सही रूप से परिभाषित करता है? ऑप्शन नंबर ए है स्थलीय दृढ़ भूखंड, ऑप्शन नंबर बी है स्थलीय मृद मृद भूखंड, या फिर ऑप्शन नंबर सी है स्थलीय दृढ़ व मृद भूखंड दोनों, या फिर आपका लास्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए स्थलीय दृढ़ भूखंड। वास्तव में हमारी जो प्लेटें होती हैं वो स्थलीय दृढ़ भूखंड होती हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है 73, निम्नांकित में से किसको सीयर सीमा कहा जाता है? संरक्षित प्लेट सीमा को कहा जाता है, रचनात्मक प्लेट सीमा को, या फिर विध्वंसक प्लेट सीमा को, या फिर उपरोक्त में सभी। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए संरक्षित प्लेट सीमा को सीयर सीमा कहा जाता है। ठीक है, कई बार रिपीट हुआ क्वेश्चन, तो आपको याद रखना है कि संरक्षित प्लेट सीमा को सीयर सीमा भी कहा जाता है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर हमारा है 74। 74 क्वेश्चन कहता है निम्नांकित में से किस प्लेट सीमा के सहारे ना तो प्लेट का क्षय होता है और ना ही नई क्रस्ट का निर्माण होता है। ठीक है, क्वेश्चन को समझना कि किस प्लेट की सीमा के सहारे ना तो प्लेट का क्षय होता है और ना ही नई क्रस्ट का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर ए है विध्वंसक प्लेट, ऑप्शन नंबर बी है संरक्षी प्लेट, ऑप्शन नंबर सी है रचनात्मक प्लेट, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी संरक्षी प्लेट। ठीक है, संरक्षित प्लेट सीमा, ये रहेगा हमारा राइट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 75 है। भूस्खलन होता है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको बताना है भूस्खलन होता है कहाँ पर होता है भैया। ऑप्शन नंबर ए मैदानों में होता है, पहाड़ियों में होता है, पठारों में होता है या फिर तटीय क्षेत्रों में होता है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये पहाड़ियों पर ज़्यादा होता है। ठीक है, भूस्खलन कहाँ ज़्यादा होता है? ये पहाड़ियों पर ज़्यादा होता है। ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे आपको नेक्स्ट पार्ट अपलोड करें तो तुरंत आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यदि आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है इस पेपर में तो सिर्फ इन्हीं 500 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर ले, मैं कर लीजिए। मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि आप 70 से 75 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाओगे सिर्फ इन्हीं इसी सीरीज से। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।